Now organization skills, जो कि सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल है। अब ऑर्गेनाइजेशन स्किल यदि नहीं होता है तो आप अपने गोल तक नहीं पहुंच पाते हो। आपने इनिशिएटिव ले लिया, ठीक है, आप आगे बढ़ गए काम को करने के लिए, लेकिन what about कि यदि उस काम को आप प्रॉपर वे में नहीं कर पाए। आपने इनिशिएटिव लिया, आपको प्रोजेक्ट कंप्लीट करना था एक महीने के अंदर, लेकिन यदि आपने ऑर्गेनाइज्ड वे में सारी चीजों को नहीं किया, आपने प्रॉपर वे में एक महीने के अंदर नहीं किया, it means what कि आपने जो गोल डिसाइड किया आप वहां तक नहीं पहुंच पाए। तो अपने गोल को, अपने टारगेट को अचीव करना है, वहां तक पहुंचना है, तो उसके लिए हमारे अंदर organization skills का होना बहुत जरूरी है। इनिशिएटिव तो हम ले लेते हैं, लेकिन यदि उस इनिशिएटिव के बाद आप किसी चीज को ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं करते हो, it means कि आप अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पाते हो। तो organization skills क्या हुए? This is the ability to use your time, energy and resources. Time, energy और रिसोर्सेज को इफेक्टिवली यूज करना to achieve the goal you have set for yourself. Okay, अपने गोल को अचीव करने के लिए टाइम, एनर्जी, रिसोर्सेज को इफेक्टिवली यूज करना, इसी को कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन। मतलब आप सारी चीजों को प्लान कर रहे हो, ऑर्गेनाइज्ड वे में फॉलो कर रहे हो, that is called organization skills. Being organized save your time and energy, help you to complete task efficiently and therefore makes you more productive. Okay, यदि आप टाइम को सेव करते हो, एनर्जी को सेव करते हो और इसके साथ में अपने टास्क को कंप्लीट करते हो, मतलब कि आप इफिशिएंटली अपने टास्क को कंप्लीट कर रहे हो और ज्यादा प्रोडक्टिव हो, है ना। आप नेक्स्ट टास्क को भी इजीली कर सकते हो। So to develop organization skills you need to follow the below mentioned steps. यहाँ पे कुछ स्टेप्स है जिनका यूज करना होता है यदि आप हर टास्क को प्रॉपर वे में करना चाहते हो, ऑर्गेनाइज्ड वे में करना चाहते हो। सो, सबसे पहले identify and define specific goal. जो भी आपका टारगेट है, जो भी आपका एम है, वो सबसे पहले आपको डिफाइन होना चाहिए। आप उसको सबसे पहले आइडेंटिफाई करो, सबसे पहला काम। दूसरा काम, break down goals into smaller task. यदि आपका टारगेट, आपका गोल जो है वो बहुत बड़ा है, बिगर है, तो उसे हम ब्रेक डाउन कर लेते हैं स्मॉलर टास्क में, स्मॉलर गोल्स में। Next, time management. अब इन स्मॉलर टास्क को, अपने गोल को अचीव करने के लिए आपको कितना टाइम लगना है और उस टाइम को आप कैसे मैनेज कर रहे हो, मतलब हर एक टास्क के लिए कितना टाइम लगना है, उसको कैसे मैनेज करना है, that is called time management. तो ये तीन मेन स्टेप है जो कि ऑर्गेनाइजेशन स्किल में आती है। अब यदि क्वेश्चन आता है एग्जाम में, what are the steps to follow in organization skills, organization skills में आप किन स्टेप्स को फॉलो करते हो या organization skills को डेवलप करने के लिए आप किन स्टेप्स को फॉलो करते हो, तो these are the three steps. या इंडिविजुअली इन स्टेप्स पर भी क्वेश्चन बन सकता है। तो पहला हम स्टेप देख लेते हैं, identify and define specific goal. Means to achieve a goal it is important to clearly define your goal. सबसे पहले तो आपके अपने माइंड में गोल डिफाइन होना चाहिए, वो टारगेट डिफाइन होना चाहिए जिसे आपको अचीव करना है। जैसे your goal is to have a holistic growth which encompasses intellectual, physical, artistical, emotional, creative and social development.
आपका गोल है कि आप इन सभी फील्ड में आगे बढ़ सको, physically, socially, mentally, emotionally grow कर सको, ठीक है, ये आपका मेन गोल है। तो उसके लिए आप क्या करोगे, उसके लिए आप एक्सरसाइज करोगे रेगुलरली, हेल्दी खाना खाओगे, राइट, मतलब अपने आप को फिट एंड फाइन रखोगे, मेंटली अपने आप को स्ट्रेस फ्री रखोगे। सो ये सारी जो चीजें हुई, आपने किस तरीके से अपने को मैनेज किया ताकि आप फर्दर डेवलप हो सको इन सारी फील्ड्स में। So this is called organization, कि मतलब आपने अपने माइंड में ये गोल डिसाइड किया है कि मुझे इन सारी फील्ड्स में आगे बढ़ना है, ग्रो करना है, ये आपका गोल है। तो उसके लिए आप क्या अपना रूटीन बना रहे हो, उसके लिए आप कैसे डेली अपने आप को ऑर्गेनाइज कर रहे हो। So first step is identify and define specific goal. जैसे फॉर एग्जांपल एग्जाम आपकी नियर है, अब एग्जाम में आपको 100% रिजल्ट गेन करना है, आप चाहते हो कि आपके बहुत अच्छे परसेंटेज बने, तो उसके लिए आप क्या करने वाले हो, आपका मेन गोल आपने डिसाइड कर लिया। क्या डिसाइड कर लिया कि मुझे 95% बनाना है, ये आपका एक स्पेसिफिक गोल हो गया कि आपको 95% बनाना है। अब उसके लिए आपको क्या काम करना है, किस तरीके से अपने आप को ऑर्गेनाइज करना है, कैसे अपने आप को मैनेज करना है। So first is define specific goal. Second, अब बात करते हैं हम इसके बाद break down goals into smaller task, कि जो आपका गोल है आप उसको स्मॉलर टास्क में डिवाइड कर लो। अब जैसे टेंथ में आपने सपोज ये मान लिया कि आपको 98% स्कोर करना है टेंथ में, तो अभी से आपने ये डिसाइड कर लिया कि आपको टेंथ में जो बोर्ड एग्जाम होने वाले उसमें इतने परसेंटेज स्कोर करना है, मतलब कि अब आप किस तरीके से इस, इस स्कोर को अचीव कर पाओगे, इतने परसेंटेज अचीव कर पाओगे, इसके लिए आपने इसे स्मॉलर टास्क में डिवाइड कर दिया। मतलब कि आपने अपनी पढ़ाई के लिए जो टाइम मैनेज किया, आपने अपनी पढ़ाई के लिए जो सब्जेक्ट्स को डिवाइड किया है कि इस सब्जेक्ट को डेली मैं इतना टाइम देने वाला हूँ, इस सब्जेक्ट को मैं डेली इतने टाइम में पढ़ने वाला हूँ, मतलब आपने कहीं ना कहीं एक टारगेट डिसाइड कर लिया, स्मॉल स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड कर लिया that to achieve bigger goals it is essential to break them into smaller और एक्शनेबल टास्क। अब इस स्मॉलर टास्क को अचीव करने के लिए जिस स्ट्रेटेजी को हम फॉलो करेंगे वो स्ट्रेटेजी कहलाती है स्मार्ट स्ट्रेटेजी, SMART। और हर एक लेटर का अपना मीनिंग है यहाँ पर। यदि इस स्ट्रेटेजी को आप फॉलो करते हो then you will definitely get their goal. Okay, so smart strategy while setting and defining your targets, it is acronym for specific, मतलब आपका गोल आपका माइंड में क्या होना चाहिए, सेट होना चाहिए। आपका जो भी टारगेट है वो आपका डिफाइन होना चाहिए, स्पेसिफिक होना चाहिए। मेजरेबल, जो भी टास्क है उसको आप मेजर कर सकते हो, मतलब कि आप यहाँ पर ये डिसाइड कर लो कि आपको इतने टाइम में ये काम करना है, मतलब कि आपको सपोज 2 घंटे में 20 क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, तो ये मेजरेबल टास्क हो गया, ठीक। अचीवेबल, अब यदि आपने ये काम कर लिया कि आपने 2 घंटे में 20 क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया, मतलब आपने अपने टारगेट को अचीव कर लिया। तो टारगेट ऐसा बनाओ, गोल ऐसा सेट करो जो अचीवेबल हो।
रियलिस्टिक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक दिन में मैं पूरा सिलेबस खत्म कर दूंगा, एक दिन में आप पूरे 10 चैप्टर पढ़ लोगे, इट इज नॉट पॉसिबल, है ना, रियलिस्टिक नहीं है ये चीज। तो रियलिस्टिक होना चाहिए, मतलब आप डेली 3 से 4 घंटे पढ़ाई करोगे, डेली 3 से 4 घंटे में ये काम करोगे, ठीक है, डेली आप 2 घंटे ही खेलोगे, ये आपने क्या कर लिया, एक रियलिस्टिक गोल डिसाइड किया है, है ना। तो वो चीजें काम करने हैं आपको जो रियलिस्टिक हो। एंड टाइम बाउंड, अब टाइम बाउंड तो सभी को क्लियर है कि जो भी काम कर रहे हो उसको टाइम लिमिट के साथ में काम करो, मतलब कि यदि आपने किसी भी चीज का टाइम सेट किया है इट मींस कि आप सक्सेसफुल हो, आप उस काम को विद इन टाइम लिमिट कंप्लीट कर सकते हो, आप अपने टारगेट को अचीव कर सकते हो। ऐसा नहीं कि कल मैं इस काम को कर लूंगा या एक दिन में पूरा मुझे इस काम को कंप्लीट करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए, प्रॉपर टाइम डिसाइड होना चाहिए। तो टाइम बाउंड के अंदर आप जो काम करोगे वो सक्सेसफुल होगा। ओके, सो स्मार्ट स्ट्रेटेजी हमें फॉलो करनी है while you break down the goals into smaller task. जब आप किसी बिगर गोल को स्मॉलर टास्क में डिवाइड करते हो तो स्मार्ट स्ट्रेटेजी के साथ में हर एक एक टास्क को कंप्लीट करते चलो ताकि आप अपने गोल तक अचीव कर सको। ओके, नाउ टाइम मैनेजमेंट। अब time management is third step of organization skill. Time management का मतलब जैसे अभी मैंने बताया टाइम बाउंड में वही चीजें हैं कि टाइम को कैसे मैनेज किया जाए। भैया आपके पास एक ही दिन है और उस एक दिन में आपको बहुत सारे काम करने हैं, तो कैसे आप किस टाइम में उन सारे काम को करोगे, तो इसके लिए आपको टाइम को मैनेज करना बहुत अच्छे से आना चाहिए। मतलब डेली का जो आपका शेड्यूल है कि आपको 7 बजे उठना है, 8 बजे तक फ्रेशन अप होना है, ब्रेकफास्ट करना है, फिर स्कूल जाना है, 9 बजे आपको स्कूल पहुंचना है, फर्स्ट पीरियड होगा, इतने टाइम में आपका पहला पीरियड अटेंड करना है, फिर इसके बाद आपका लंच होगा, उसके बाद 2 बजे आपको घर आना है, फिर 3 बजे तक आपको, अ, अगेन लंच वंच लेना है, फ्रेशन अप होना है, कुछ आपको टीवी देखना है तो आपने वो देख लिया, 3 बजे बाद आपको अपनी पढ़ाई करना है 5 बजे तक, 5 बजे बाद आपका प्लेइंग टाइम स्टार्ट हो जाना है, 8 बजे फिर डिनर करना है। तो ये हमने क्या किया, ये हमने एक प्रॉपर शेड्यूल बनाया और एक टाइम के अकॉर्डिंग, एक टाइम के साथ में आप ये सारे काम को कर रहे हो, तो आपका रूटीन सेट है, तो आप अपना दिन भर का जो टारगेट है उसको अचीव कर पा रहे हो। So time management is most important aspect, most important part of organization skill. It refers to managing time effectively so that the right time is allocated to the right activity. समझ में आई मेरी बात कि right time is allocated to right activity. Effective time management allows individuals to assign specific time slots to activities as per their importance. अब अपनी importance के अकॉर्डिंग आप हर एक एक्टिविटी को टाइम अलॉट करते हो। सो, इसके लिए जो टाइम अलॉट कर रहे हो इसके लिए आपको पहले से क्या करना होता है, पहले से आपको प्लान करना होता है। So planning, planning is the first possible way of time management. An important part of time management is planning. Okay, in order to control your workload, it is important to learn to plan each day, week, month or year. यदि आप अपना वर्कलोड कम करना चाहते हो तो आप हर चीज को प्रॉपर प्लान करते हो और फिर उसके बाद उस काम को करते हो। Okay, so planning is most important part of time management. Always be realistic in estimating the time to accomplish the task as it helps you to create effective planning.
Okay, when you follow your plan you are more organized. जब आप अपने प्लान को फॉलो करते हो then you will be more organized. Okay, obvious, यदि आपने पूरा डेली का रूटीन प्रॉपर फॉलो किया, जो आपने प्लान कर लिया था कि आपको इतने टाइम में ये काम करने हैं, यदि आपने इसको प्रॉपर फॉलो किया, इस प्लानिंग को फॉलो किया, तो आप एक ऑर्गेनाइज्ड वे में आगे बढ़ रहे हो ना। So a good work plan, तो जो आपका वर्क प्लान है वो गुड होना चाहिए। गुड होगा that enables you to start being realistic about how much work you can take on how much time, कितना वर्क आप कितने टाइम में कंप्लीट कर पा रहे हो और क्या एक्टिविटीज में आप इन्वॉल्व हो, ये सब आपको पता चल जाता है जब आप एक गुड वर्क प्लान बनाते हो और उसी वर्क प्लान के अकॉर्डिंग आगे बढ़ते हो। For example, when you get your exam date sheet, prepare a study plan. अब आपको पता है कि एक महीने बाद आपका एग्जाम है, तो थर्टी डेज you have ना। अब इन थर्टी डेज में आपको क्या क्या करना है, आपने एक प्रॉपर वर्क प्लान बना लिया। यदि आपका गुड वर्क प्लान होगा तो थर्टी डेज में आप प्रॉपर रिवाइज कर लोगे और एग्जाम को बहुत अच्छे से क्लियर करके आ जाओगे, राइट। एग्जाम्पल समझ में आ गया अच्छे से। Now second is estimate time required for each task. पहले हमने प्लान कर लिया, अब प्लानिंग के बाद आपने ये देखा, इस प्लानिंग में आपने क्या किया, हर एक एक टास्क को, हर एक एक एक्टिविटी को टाइम स्लॉट अलॉट किया और टाइम आपने एस्टिमेट किया। So be realistic in estimating the time required to accomplish the task as it helps you to plan effectively. For example, if you are participating in a debate contest, estimate how much research time do you need. अब यदि कि, किसी डिबेट में आप पार्टिसिपेट कर रहे हो तो डिबेट में पार्टिसिपेट करने के लिए पहले आपको रिसर्च करनी पड़ेगी उस टॉपिक में, तो उस रिसर्च में कितना लगने वाला टाइम है वो आप एस्टिमेट कर पा रहे हो। How long will it take you to write it, proof read it and practice it. Okay, so ये क्या हो गया, एस्टिमेटिंग द टाइम, कि आप किसी भी टास्क को करने के लिए प्लान तो कर लिया आपने, लेकिन उसमें लगने वाला टाइम क्या है, सही टाइम में सही काम को करना है आपको, राइट टाइम में राइट एक्टिविटी को परफॉर्म करना है। ओके, और ये एस्टिमेट करना है कि इस टाइम में इस काम को करने में मुझे इतना ही टाइम लगना चाहिए, इससे ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। Okay, now prioritise and schedule. अब प्लान बना लिया, सारी एक्टिविटी लिख ली, सारी एक्टिविटी के आगे आपने टाइम भी लिख लिया, इतने इतने टाइम में ये एक्टिविटी परफॉर्म करना है। लेकिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, prioritise and schedule. Most important काम जो होगा आपका वो आपको प्रायोरिटाइज रखना है, सबसे पहले करना है। इसका एग्जाम्पल मैंने दिया था, क्या बताया था कि आपकी एग्जाम है दस दिन बाद, दस दिन बाद आपको प्रिपेयर करना है अपने एग्जाम्स के लिए, एग्जाम पेपर देना है, सॉल्व करना है, अच्छे मार्क्स को स्कोर करना है। अब इन दस दिनों में घर में शादी है, इन दस दिनों में आपको अपने फ्रेंड्स के बर्थडे में जाना है, तो आप किसको प्रायोरिटी पे रखने वाले हो? आप ऑब्वियस अपने एग्जाम्स को प्रायोरिटी पे रखने वाले हो, ना कि अपने फ्रेंड्स की बर्थडे पार्टी को या किसी शादी को या किसी इवेंट को प्रायोरिटाइज करोगे, राइट। तो priority is the best part, मतलब कि यहाँ पे आपको प्रायोरिटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है कि यदि आपको अपने टास्क को, गोल को अचीव करना है तो जो आपने प्लान बनाया है, जिस जिस टाइम पे आपको जो एक्टिविटी परफॉर्म करना है उनको प्रायोरिटी पे रखना है। जैसे सपोज आपको कोई असाइनमेंट या कोई प्रोजेक्ट सबमिट करना है कल या परसों में, ओके, तो आप अपना शेड्यूल थोड़ा सा चेंज करोगे, अपनी प्लानिंग में उस असाइनमेंट वाले जो वर्क का टाइम है उसको एनहांस करोगे, उसको आगे करोगे और सबसे पहले वही काम करोगे, right. So prepare your schedule to accommodate the plan task.
And other activities. Write down the important activities that need to be done in a single day against the time that should be allocated to each activity. Prioritize your task based on importance and urgency while preparing your schedule. अब ये जो प्रायोरिटाइज है, आपके जो टास्क को आप प्रायोरिटी दे रहे हो, ये किस पर बेस्ड है? ये उस काम की इंपॉर्टेंस और उसकी अर्जेंसी पर बेस्ड है। Okay, next, learn to say no. No कहना भी आपने सीखना चाहिए, आपके अंदर ये एबिलिटी होना चाहिए कि आप काम को नो भी कह सको। ऐसा नहीं कि जिसने जो काम बोला आपने वो कर दिया। अब आपके शेड्यूल में यदि डिसाइडेड है कि आपको इतने टाइम में इसको काम को करना है और उस बीच में यदि कोई दूसरा काम आता है तो आप उसको नो कहना सीखो, ताकि आपका शेड्यूल ना बिगड़े, आपकी प्लानिंग ना बिगड़े और आप अपने टास्क को अचीव कर सको। So always refer to your schedule and to do list before committing to new project. Okay, one of the reason we became overloaded is that we have say we have a tendency to say yes. ये भी एक रीजन होता है कि हम हमारे शेड्यूल के अकॉर्डिंग काम नहीं कर पा रहे होते, क्योंकि हमारे अंदर ये टेंडेंसी होती है कि हम हर एक काम के लिए हाँ कह देते हैं। So when people ask to us to do things, so learn to say no if your schedule does not allow taking on a new responsibility. यदि आपका शेड्यूल आपको अलाउ नहीं करता है कि आप कोई नई रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, आपके ऊपर कोई वर्कलोड बढ़े, इसके लिए आप नो कहना सीखो। Analyse what task you will have to postpone. ये देखो कि हाँ किस काम को आप पोस्टपोन कर सकते हो कोई नया टास्क करने के लिए, to fulfil the new request and how will it affect your bigger goal. यदि आप नो नहीं कह सकते हो तो अपने टास्क को देखो, अपने प्लान को देखो कि आप किस चीज को अवॉइड कर सकते हो, किसे आप आगे बढ़ा सकते हो कोई नया टास्क लेने के लिए। ओके, सो ये कहलाता है learn to say no point. Okay, spending the right time on right activity. आप टाइम को मैनेज करना है तो सही समय पे सही काम को करना है, राइट टाइम अलोकेट करना है आपको राइट एक्टिविटी के लिए। यदि ये भी किया तो ऑब्वियस आप प्रॉपर वे में टाइम मैनेज कर पा रहे हो। Set a time limit to complete the task. If you set a time constraint on a particular task it will make you more focused and efficient. हर काम को एक टाइम लिमिट के अंदर करना मतलब ये आपको मोर एफिशिएंट और मोर फोकस्ड बनाता है किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए। For example, instead of working on a project and thinking of doing it until it's done, set a limit of say 5 hours. बैठकर प्रोजेक्ट के बारे में सोच रहे हैं आप, सोच रहे हैं और सोचते सोचते आपके कितने घंटे निकल चुके हैं। बजाय सोचने के आप एक टाइम लिमिट डिसाइड करो कि 5 घंटे के अंदर मुझे इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है, तो आप थिंकिंग के साथ साथ उस पर वर्किंग करना भी शुरू कर दोगे, बिकॉज आपने टाइम लिमिट सेट कर दिया कि इस काम को करने में मुझे इतना समय लगना है, मतलब लगना है, और इसको मेरे को इतने टाइम में कंप्लीट करना है, राइट। तो spending the right time on right activity, ये भी क्लियर।